Responsive designs को बनाना आज की तारिक में एक बहुत बड़ी necessity बन गई है Tailwind CSS की साहिता से बहुत ही अराम से आप लोग अपने responsive designs को बना सकते हैं और आप लोग अपनी websites को किसी भी device में बहुत अच्छी तरह से working बना सकते हैं इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Tailwind CSS के breakpoints का क्या concept है किस तरह से आप लोग Tailwind CSS में breakpoints का इस्तेमाल कर सकते हो और आप लोग वो ये भी बताऊँगा कि किस तरह से आप लोग एक ही website को अलग-अलग तरह से render होता हुआ दिखा सकते हो स्माल स्क्रीन पर, मीडियम स्क्रीन पर या बड़ी स्क्रीन पर जैसे की बहुत वाइड, अल्टरा वाइड मॉनिटर जो होते हैं और उसी के साथ साथ एक छोटा पिद्दी सा डिवाइस अगर आप लोग चाहते हो कि आपकी website को चला पाए तो Tailwind CSS में वह भी हो जाएगा Tailwind CSS इतना powerful है कि जो values होती है small devices की और medium devices की width की और बड़े devices की width की इनको आप लोग change भी कर सकते हो Tailwind की configuration file का use करके तो चलते हैं, dive deep करते हैं इन सारी चीज़ों में और देखते हैं किस तरह से responsive designs बनाई जाते हैं, Tailwind CSS के अंदर So guys, मैं आपको वापस अपनी computer screen के अंदर और अभी आपर करने के अबाले हैं, बहुत ही अच्छा वाल शॉटकट लेने वाले हैं कि मैंना already template को copy कर दिया तो मैं आपर Tailwind Tutorial 7 नाम से एक folder भी बना दूँगा और इस folder को VS Code में भी खुल दूगा और आप लोग बोर भी नहीं होगे, ठीक है तो यह मैंने इसलिए करा, क्योंकि मैं आपर जल्दी से npm run, sorry, npm run नहीं, npm i करने वाला हूं और npm i करने के बाद मैं npm run start करने वाला हूं क्योंकि मेरी package.json के अंदर मैंने start script set कर रखी है वो अपने wheat server को run करने के लिए कर रखी है, तो उस भी पहले मैं क्या करूंगा, right click command palette toggle screencast mode ताकि मैं जो करूं, आप लोग को यहां पर दिखाई पड़े, मैं नहीं चाहता कि कुछ भी छुपा रहा है आप लोग से, ठीक है हाँ मैं आपर जरूर लिख सकता हूं npm run और npm run के बाद मैंने आपर लिख दिया start ठीक है, मैं एक्चली यहां पर देख रहा था कि मैंने क्या command set किया हुआ है, क्या मैं सही command run भी कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं देखो, Tailwind के अंदर सारी की-सारी utility classes आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो as classes, वो बिलकुट CSS classes की तरह होती है लेकिन होता कुछ यह है कि जब भी आप small screen में किसी चीज को या फिर बैक होगा किसी class को apply करना चाहते है तो आप sm colon करके इस्तेमाल कर सकते हो, medium screens पर md colon, lg यानि की large screens पर excel, extra large और 2xl, 2xl होता है हमारा extra extra large, ठीक है, तो अब यहाँ पर इस particular document में आप लोग को दिखा हूँगा यह काम किस तरह से करना है, मैं यहाँ पर इस index.html को मैं खोलूँगा और यहाँ आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ बीजी रेट 900 लिखा हुआ है, अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं आप लोग को एक तरीका बताता हूँ आप करो क्या, जब भी अपने tailwind website को बना रहे हो, आप आजाओ एकदम small device में, एकदम छोटे से device में, ठीक है और आप यहाँ पर जो भी classes लिखोगे, वो आपके small device पर apply होगी, ठीक है आप कुछ इस तरह से इसको करने की कोशिश करो, अब करेंगे क्या, मैं जाता हूँ कि जैसे ही, मैं small breakpoint पर पहुँचू small breakpoint पर पहुचू, मैं कर दू, bg को yellow 50, ठीक है, मैं yellow 50 करना चाता हूँ bg को अब देखो, अभी क्या bg yellow 50 हुआ, नहीं वहा अब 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 ऑ अब अ आ भी नहीं हुआ अब देखो यह उओ आप जी एकषीट किया यहां पर देखो आप यहां पर यहाँ पर यह इह दिख रहा है न आपको 640 मैंने जैसे exceed किया यह जो है change हो गया अब यहाँ पर हुआ क्या कि जैसे 640 मैंने exceed किया यह वाली class लग गई इस वाली class को यह भूल गया अब मालो मैं चाता हूँ कि जैसे जैसे मैं screen को और बड़ा करता जाता हूँ मैं और classes apply करूँ मालो मैं large screen पर bg green करना चाता हूँ for some reason और तुरसर darker version करना चाता हूँ और larger breakpoint पर मैं text black भी करना चाता हूँ क्योंकि शायद white green पर नहीं दिखेगा ठीक है तो यह मैं जैसे ही करूँगा आप लोग देखो जैसे मैं बड़ा करूँगा बड़ा करूँगा यह निकि वहां से लगाना चाता हूँ जैसे इस case में हमने 640 देगा था 640 क्या था 640 था वो width जिसके beyond अगर मैं गया तो यह वाली class apply हो जाएगी कौन सी class apply हो जाएगी यह वाली class apply हो जाएगी SM वाली यह जो मैंने class लिखे हूँ यह इसको थोड़ा 500 कर लेता हूँ तक कि कम से कम यार थोड़ा डाप तो दीखे background अभी तो यहां पर लिकुल ली light दिख रहा है तो by default जब मैं चाहता हूँ कि छोटे से छोटे device में यह निकि SM से भी छोटे device में जब मैं हूँ उसको मैं by default मैं जो class लगा रहा हूँ वो है bg red if I'm not wrong bg red 900 और इसके बाद जैसे ही हम SM breakpoint को hit करते है यहने कि smaller screens पर आते है तब मैं चाहता हूँ कि yellow color का background लग जाए उसके बाद मैं और बड़ा करूँ तो मैं चाहता हूँ कि green लग जाए अब मैं चाहता हूँ और मैं बड़ा करूँ तो क्या हो LG के बाद Excel Excel breakpoint पर लड़सते मैं चाहता हूँ कि मैं background को कर दूँ कोई widget तरसा color लेते हैं blue ले लेते हैं ठीक है तो यह widget तरसा अदबुत color मैंने ले लिया bg blue 600 ठीक है अब देखो मैं जैसे से बड़ा करते जा रहा हूँ मेरा पहला SM breakpoint लग गया और बड़ा कर रहा हूँ और बड़ा कर रहा हूँ मेरा कौन सा लग या LG breakpoint लग गया और बड़ा कर रहा हूँ मेरा Excel breakpoint लग गया ठीक है यहाँ पर मेरा Excel breakpoint लग गया और बड़ा करूंगा तो 2xl breakpoint लग जाएगा ठीक है बड़ी screens के लिए तो यहां पर यह बताया जा रहा है आपको कि कौन सा breakpoint कबसे लगना चालू होता है और यह भी बताया जा रहा है कि उसकी corresponding CSS क्या होती है क्योंकि कोई जादू अदू होता नहीं at the end of the day यह CSS ही होती है अब इसी बात पर मैं आप लोगको एक जादू ही ट्रिक दिखाऊंगा आप लोगको यह wire का टुकड़ा दिख रहा है इसमें कोई भी कट है क्या इसमें कोई भी कट नहीं है ठीक है अब मैं क्या करूंगा इसको फोल्ड करूंगा कुछ इस तरह से और आप देख रहे हो और इसको कटर से काट दूगा सब कुछ आपके सामने यह कोई editing नहीं कोई camera trick नहीं है इसको कुछ इस तरह से मैं कट लगा दिया तार में दिख रहा है कोई कट यह कट लगाने के बाद मैं क्या करूंगा इस कट को डालूंगा इस तार को अंदर देख रहे हो आप देख रहे हो यह तार का टुकड़ा जो है एक दम वापस आ चुका है यह वही तार का टुकड़ा है अब आप लोग नीचे चल्दी से comment में बताओ कि यह जादू था यह यह भी tailwind css की तरह कोई जादू trick नहीं थी जैसे कि tailwind css अंदर ही अंदर media queries का इस कुछ इस तरह के breakpoints मिलते हैं जिनको हम लोग इस्तिमाल कर सकते हैं इससे हम लोग कोई भी responsive layout बना सकते हैं जैसे कि मैं आप लोग को आने वाले कुछ projects में बताने वाला हूं एक बात आप लोग की जानकारी के लिए बता दू कि यह जो हमारे breakpoints से इनको इस्तिमाल कुछ इस जैसे ही आपकी width 640 pixel हो जाती है तब आप क्या करेंगे कि यह वाली class apply करते हैं जो कि यह है bg yellow 500 तो यह class आ जाती है आपके element के अंदर जैसे ही sm breakpoint hit होता है लेकिन जैसे ही lg breakpoint hit होता है जैसे ही आपकी screen जो है वो आती है 1024 तो क्या होता है कि आपकी जो class है वो यह वाली add हो जैसे अस लिख सकता हूं मैं लिख सकता हूं जैसे ही MD हो वैसी bg indigo कर दो 500 ठीक है bg indigo 500 कर दो तो आप देखो यहां पर जैसे मैं इसको बड़ा करता जाओंगा यह आ गया मेरा SM breakpoint यह आ गया मेरा MD breakpoint और है आ गया मेरा LG breakpoint ठीक है तो SM MD LG breakpoints मेरे आ गए तो मैं tablet में phone में या किसी और width की device में अलग-अलग behavior show करवा सकता हूं तो यह आपका default जो design style है वो होना चाहिए कुछ लोग क्या करते हैं कि अपनी screen को बड़ा कर लेते हैं और कहते हैं मैं LG में कुछ ऐसा देखना चाहता हूं उनको लगता है कि जो बड़ी screen है उसके classes वो directly लिखेंगे और उसके बाद वो लिखते है SM में क्या होना चाहिए LG में क्या होना चाहिए MD में क्या होना चाहिए नहीं गलत है आपको सबसे पहले छोटा करना है Tailwind CSS के अंदर अगर आप लोग काम कर रहे हैं तो और मैं आप आप लोग को documentation में भी दिखा तो यह बात लिखे हुई है use unprefixed utilities to target mobile and override them at larger breakpoint जैसे जैसे आपकी screen बड़ी होती जारी है वैसे वैसे आप classes को change करें और behavior को change करें browser के अंदर आपका जो design है वो change होता जाएगा जैसे जैसे आप बढ़ा करेंगे तो इस तरह से आप लोग को use करना है ऐसा नहीं करना है कि SM आप mobile devices के लिए कर रहे है MD आप tablet के ल वाली classes को उसके बाद मेरा थोड़ा बड़ा यानि कि इससे भी बड़ा जो breakpoint है वो use करेंगा MD colon वाले breakpoints को ठीक है इसके बाद इससे भी बड़ा use करेंगा LG वाले breakpoints को यानि कि यह वाली classes को अब मैं एक से जादा भी डाल सकते हूं यहाप यहापर मैं LG text black डाल दिया अब यहापर मैं MD में text green डाल सकता हूं ठीक है तो possibilities are endless यार possibilities are endless जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहापर मैं text को डाक कर दिया थो आप मैं text को white भी कर सकता था यहापर text green 700 नहीं मैंने इस वाले breakpoint को अभी तक हिट किया नहीं है तो इसको यहापर text bg white कर दूं तो यह background मेरा white हो ज अलग-अलग classes add कर सकता हूं अब यहापर एक बात और मैं आप लोग को बताऊंगा और वो बात यह है कि आप लोग इन values को change भी कर सकते हैं tailwind CSS के अंदर जैसे कि आप लोग SM, MD, LG की values को यहापर देख रहे हैं कि यह 640 है यह 768 है हाला कि यह जो values इनको change करने की जरूरत आप आपको पढ़ेगी नहीं लेकिन अगर आप चाहें कि कब आपका SM breakpoint hit हो रहा है कब आपका MD breakpoint hit हो रहा है अगर आप चाहते हैं MD और LG के बीच में एक और breakpoint बनाना वो भी आप बना सकते हैं तो यह सारे के सारे काम config file को change करके किये जा सकते हैं मैं बता रहा हूं आपको 90% of the cases में जरूरत नहीं पढ़ेगी लेकिन अगर पढ़ती है जरूरत आपके custom project के लिए तो tailwind तयार है आप लोगों को और breakpoints देने के लिए और in existing breakpoint की values को change करने के लिए भी tailwind तयार है इतना बड़ी है tailwind और क्या लोगे आप tailwind की जान लोगे क्या अब एक और example जो मैं आप ल इसके जो MX से उसको zero कर दूँगा ठीक है मैं MX को zero कर दूँगा क्योंकि यार यह इतना छोटा device है इसमें भी मैं अगर margin दूँगा left right में तो क्या फायदा ठीक है हाँ मैं एक चीज़ कर सकता हूं मैं इसमें px1 दे सकता हूं थोड़ी सी padding बस थोड़ी सी जादा नहीं अब मैं क्या कर सकता हूं कि इसके जो मेरा text size है उसको मैं small कर सकता हूं text sm class का इस्तेमाल करके और text sm इसके font size को इस्तेमाल कर देगी एक text xsm class भी होती है if I am not wrong text xs होती है xsm नहीं होती है xs होती है text xs जो कि extra small के लिए होती है let me check let me check let me check हाँ होती है ठीक है जिसमें font size 0.75 रहम होता है मैं इस class को हटा दूँगा जैसे ही मेरा sm breakpoint हिट होगा तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा मैं यहाँ पर कर दूँगा text sm ठीक है मैं access से sm कर दूँगा text को और आप देखो जैसे मैं इसको बड़ा करता जाऊँगा यहाँ पर text font का size भी बड़ा होगा आप देख रहे हो कैसा switch हुआ font का size और मैं यह काम heading के साथ भी कर सकता हूँ अगर मैं आपर md लिखो और मैं चाहता हूँ कि जो medium size के devices में है उसमें मेरी जो text है जो मेरा default text का size है वो apply हो जाए जो text base होता है वो default text का size होता है जो बिना किसी class को लगाया आपको मिलता है वो यहाँ पर मिल जाएगा text base है ठीक है तो अब देखो यहाँ पर किस तरह का behavior शोग किया जाएगा सबसे पहले मैं सबसे छोटा बनाता हूँ इसको जैसे जैसे मैं इसको बड़ा करूंगा आप देखो यह yellow हो गया और यह यहाँ पर ठीक टाक हो गया अब यह एकदम से अचानक से बहुत बड़ा हो गया देख रहे हो आप लोग तो इस तरह से आप लोग जो है font sizes को change कर सकत लेकिन मैं चाता हूँ कि जैसे को user बड़े device में आता है यह चीज ना दिखे यानि कि जैसे यह एक से कम दो से कम line में आ रही है अगर मानलो यह एक line में आप आ रही है तो मानलो मैं कुछ और दिखाना चाहता हूँ कि you are on a large device ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा मैं कु अब क्योंकि मैं यहाँ पर LG breakpoint पर इसको hidden कर रहा हूं मैं यहाँ पर क्या करूंगा कि इसको यहाँ पर LG breakpoint पर visible कर दूँगा ठीक है अब visible क्या होता है visible देखो visibility visible होता है और hidden क्या होता है display none होता है तो मैं यहाँ पर visible नहीं करूंगा इसको sorry मैं यहाँ पर block कर दूगा मैं visibility hidden नहीं करना चाहूंगा अब देखो यहां पर क्या होगा मैं इसको और बड़ा करूँगा मैं इसको छोटा करूँगा अभी तो दोनों मेरे elements सेम है मालो मैं चाहता हूँ यहां पर टेक्स को चेंज करना और मैं यहां पर जल्दी से word wrap को टॉगल कर लेता हूँ मैं इसको मिटाओंगा और इसको मिटाने के बाद मैं लिखूंगा hey you are on a large screen check this out ठीक है मालो आप large screen में अपने user कुछ और दिखाना चाहते हो for some weird reason यार for some weird reason मुझे नहीं पता क्या है वो weird reason वो weird reason क्या है मुझे नीचे बताओ comment में कुछ भी लिखना अजीव सी चीज़ ठीक है जैसे ही मैं बड़ी screen में आता हूं यह कोई कह रहा है hey you are on a large screen now check this out और यह उपर वाला जो है वो उसकी जो display है वो actually none हो जारी है और दूसरे वाली की display block हो जारी है and vice versa जैसे मैं screen switch कर रहा हूं वैसे क्या हो रहा है कि इनकी classes अपने आप change होगे इनकी css properties change हो जारी है तो बड़ी screen पर अगर आप कुछ और elements और छोटी screen पर कुछ और elements दिखाना चाते हो तो वो भी चलता है वो भी आप कर सकते हो और जहां बात रही tailwind config.js को edit करने की यह आप तब edit करोगे जब आप बहुत ही advanced काम करना चाते हो ज़िए कि आप breakpoints और करोगे कुछ cases हैं जिसमें आप इसको कभी-कभी edit करोगे वो मैं आप लोग को बता दूंगा so yeah that was all about building responsive designs and intelligence css I hope कि आप लोगो समझ में आया I hope आप लोगो मजा आया I hope आप लोगो को अच्छा लग रहा है मुझे नीचे कॉमें में जरूर बता हो और यहां पर काफी चीजे मैंने चेंज करी है मुझे बता हो यार कैसे लग रहा है कोर्स आप लोग को यह नया और अभी के लिए इस व हुआ है